बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? A day in my life में आपको welcome करती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। और सुबह का टाइम था, मैं अपने लिए बना रही थी नाश्ता। और नाश्ते के बाद जो है ना मुझे थोड़ी सी यहाँ पे क्लीनिंग करनी थी। मेरे पास एक स्टैंड है तो उसको क्लीन करना था और रोज़ रोज़ उसको क्लीन नहीं करती, यानी कि सिर्फ उस पर एक हाथ मार देती हूँ, लेकिन आज उसकी डीप क्लीनिंग मुझे करनी थी। और मैं रोज़ाना सारे काम नहीं करती, मैं रोज़ाना जो है ना किचन वगैरह साफ़ कर लेती हूँ और घर की डस्टिंग वगैरह करती हूँ और मोपिंग स्वीपिंग ये सब जो है ना एक दिन छोड़ के एक दिन करती हूँ, इसलिए कि मेरे घर में छोटे बच्चे नहीं हैं तो घर बहुत गंदा हमारा होता ही नहीं है, साफ़ सुथरा ही रहता है। तो इसी तरह से एक दिन कोई काम, एक दिन कोई काम, इस तरह से काम करके ना अपने घर को क्लीन रखती हूँ। और इतनी गर्मी है ना शदीद, तो रोज़ाना जो है ना सारे काम हो नहीं पाते गर्मी की वजह से, <clears throat> तो इसलिए। और फिर घर भी माशाल्लाह से साफ़ सुथरा ही रहता है, बच्चे नहीं हैं छोटे तो बिल्कुल क्लीन रहता है घर, फैलावा भी नहीं होता। तो बस ये सारे काम जो मैंने नाश्ता कर लिया था, नाश्ता करने के बाद सबसे पहले मैं किचन में आ जाती हूँ। किचन में आके और बस सबसे पहले जो है ना मैं अपना किचन साफ़ करती हूँ। रोज़ाना का मेरा यही रूटीन है नाश्ते के बाद। और किचन के बाद जो है ना फिर मैं डस्टिंग वगैरह और जो घर की क्लीनिंग करनी होती है वो करती हूँ मैं। तो यहाँ पे बस मैं अपना ये रैक खाली कर रही थी और इस रैक को किस तरह से क्लीन करते हैं, किस तरह मैं इसको क्लीन करती हूँ, उस पर मैंने पूरी एक वीडियो बनाई हुई है, आप चाहें तो वो देख सकते हैं, बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो इस तरह के रैक्स जो है ना वो बड़े मुश्किल होते हैं साफ़ करना, इसमें इतने ज़्यादा जो है ना पोर्शंस बने हुए होते हैं, इनको किस तरह से जो है ना अच्छी तरह चमकाया जा सकता है, आप ज़रूर देखिएगा वीडियो में। तो वो वीडियो भी मेरी आप ज़रूर देखिएगा। तो बस यहाँ पे जो है ना पहले मैंने जो है सारे बर्तन वॉश किए और ये रैक है मेरा जिसको मैंने खाली करके और आज इसको मैंने अच्छी तरह से क्लीन करना था। तो इस रैक के ऊपर मैंने इस तरह से शीट्स जो है ना वो डाली हुई होती हैं ताकि ये गंदा ना हो। और ये बिल्कुल चूल्हे के पास है ना तो इसको जो है जल्दी जल्दी मुझे क्लीन करना होता है ताकि इसके ऊपर चिकनाई वगैरह ना जम जाए। ये लकड़ी का बना हुआ है लेकिन इसके ऊपर इन्होंने चिकनी सी ना पॉलिश लगाई हुई है जिसकी वजह से इसकी क्लीनिंग बहुत ज़्यादा आसान है और कोई मुश्किल नहीं होती क्लीनिंग करने में। इसको धो नहीं सकते लेकिन इसको ये कि मैं जो है ना डिटर्जेंट वगैरह से या डिश वॉश से साफ़ करती हूँ और कपड़े से इसको साफ़ करती हूँ ना तो ये बिल्कुल चमक जाता है, साफ़ हो जाता है। ये इस तरह का रैक है और बड़ा हेल्पफुल है, इसके ऊपर बहुत चीज़ें आ जाती हैं और एक साइड पे सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो इसको मुझे जो है ना थोड़ा सा मैनेज भी करना था लेकिन मैं किसी वजह से कर नहीं पा रही हूँ। तो आगे जो है ना आप मेरे व्लॉग्स देखते रहिएगा और आगे क्या काम होने वाला है, आगे बहुत मज़े के व्लॉग्स आने वाले हैं, तो आप मेरे व्लॉग्स देखते रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको पता चलता रहेगा कि मेरे जो है ना व्लॉग्स में क्या क्या चल रहा है और बहुत मज़े के आगे के व्लॉग्स आने वाले हैं। तो अभी मेरी सारी कंसंट्रेशन जो है ना वो उसी चीज़ पर है और इस वजह से मैं जो है ना कहीं दूसरे काम जो है वो कर नहीं पा रही हूँ। तो बस इसको भी मैं जो है ना कब जब मैनेज करूँगी अच्छी तरह से तो फिर आपको दिखाऊँगी। इसमें मुझे अब मैंने इसमें जो है ना शुगर, सॉल्ट, टी या ये सब कुछ रखा हुआ होता है और ऐसी ज़रूरत की चीज़ें जो हर वक्त काम आती हैं, ऑयल वगैरह इस पर रखा हुआ होता है। तो ये देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरा होता है, बिल्कुल चिकना नहीं होता, इस पर कोई ग्रीस वगैरह नहीं जमी हुई होती है, इसलिए कि मैं इसको क्लीनिंग करती रहती हूँ। तो बस इस वजह से इसकी क्लीनिंग जो है ना वो ज़रा जल्दी से हो जाती है। तो इसको बस मैंने इस तरह से देखें डिश वॉश से अच्छी तरह से साफ़ कर दिया है और अब मैं एक गीले कपड़े की मदद से इसको एक दो बार साफ़ कर लूँगी तो ये बिल्कुल चमक जाएगा, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाएगा। और फिर इसको मैं थोड़ा सा सुखा लूँगी पंखे के नीचे। और इसके ऊपर जो उन्होंने पॉलिश की हुई है ना वो बड़ी अच्छी सी है और बिल्कुल जो है ना बहुत हेल्पफुल रहती है वो सफाई के दौरान, यानी कि बिल्कुल भी इसमें जो है ना चिकना चिप चिपकता नहीं है बिल्कुल भी। तो बस ये मैंने पूरा साफ़ कर दिया था और इसको मैंने ज़रा फ़ैन में रख दिया था ताकि ये ज़रा सूख जाए। और ये जगह जहाँ पे ये रखा हुआ होता है, ये पूरी वॉल वगैरह मैंने सारी जो है ना यहाँ पे साफ़ करी अच्छी तरह से और इसको भी सुखा लिया था जगह को। और फिर दोबारा से रैक को जो है ना यहाँ पे सेट करना था। इसके ऊपर मैंने शीट्स बिछाई हुई हैं तो वो वाइट कलर की बिछाई हुई है, लेकिन जब मैं इसको पूरा सेट करूँगी ना, इसके ऊपर बॉटल्स वगैरह सब नहीं ला के रखूँगी तो वो शीट्स भी फिर मैं इसकी चेंज कर दूँगी। ये मेरी ऑयल की बकेट है, इसके ऊपर मैं इस तरह से जो है ना किचन टॉवल थोड़ा मोटा सा है वो बिछा देती हूँ और उसके ऊपर फिर जो है ना किच चिकन सॉरी ये जो बॉटल होती है ना ऑयल की, ये रख देती हूँ। घी का मेरा यहाँ डब्बा रखा हुआ होता है, जिसकी वजह से ये शीट्स जो है ना गंदी भी नहीं होती और ये स्टैंड भी गंदा नहीं होता बिल्कुल भी। और ये देखिए इसके ऊपर ये शीट बिछाई हुई है और मैंने इसके ऊपर जो है ना ये ऑयल की बकेट रखी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी इस पर कोई भी ग्रीस नहीं थी, कुछ भी नहीं था, बिल्कुल साफ़ सुथरा था। और यहाँ पे मैं इसको डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने शुगर और टी वगैरह सब रखी हुई होती है, सॉल्ट रखा हुआ होता है, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हर वक्त के यूज़ की होती हैं वो मैं रखती हूँ, इस तरह से यहाँ पे रख देती हूँ। और ये मेरा स्पून का स्टैंड है, ये भी मैं यहीं इसी पे रखती हूँ ताकि मुझे स्पून, सीज़र, ब्रशेज़ वगैरह जो भी निकालना है मैं आराम से यहाँ से ना वक्त की चीज़ें जो होती हैं वो निकाल सकती हूँ आराम से। तो बस ये यहाँ पे रख दूँगी मैं और इस तरह से इसको पूरा सेट कर लूँगी। और आज मैं सोच रही थी खाने में क्या बनाऊँ, साथ ही जो है ना जब मेरे सारे काम निमट जाते हैं तो मैं खाना ज़रूर चढ़ा देती हूँ। तो मैंने सोचा चलो nihari बना लेती हूँ, तो मैंने गोश्त निकाल लिया था nihari का और मैंने सोचा फिर nihari जो है ना वो चढ़ा देती हूँ। तो कुछ तो दूसरे टॉपिक्स पे भी बात कर लेते हैं। और मैं कभी-कभी सोचती हूँ कि क्या हम लोग अपनी ज़िंदगी में सबको खुश रख सकते हैं या सब लोग हमें खुश रख सकते हैं, क्या ये ऐसा हो सकता है? लेकिन मुझे तो इस तरह से कुछ भी नज़र नहीं आता कि हम सबको खुश रख सकते हैं या सब हमसे खुश रहें हमेशा, चाहे हम जितनी भी कोशिश कर लें, लेकिन ऐसा जो है ना नहीं हो पाता है। और देखिए मेरा स्टैंड कितना प्यारा खूबसूरत लग रहा था। और अब मैं यहाँ पे जो है ना nihari चढ़ा रही थी। nihari के लिए मैं पहले जो है ना आटे को भून लूँगी। नॉर्मल आटा है वाइट वाला जो हम यूज़ करते हैं, इसको मैं अच्छी तरह से पहले भूनूंगी, हल्का सा ब्राउन सा कलर होगा और थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी तो मैं इसको निकाल लूँगी। और ये nihari में ही साथ ही ऐड कर दूँगी मैं, जितनी देर में nihari पकेगी तो आटा भी अच्छी तरह उसमें पक जाएगा। तो बस ये अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ और भूनने के बाद इसको मैं निकाल लूँगी। वन फोर्थ कप के करीब मैंने आटा लिया था और जितना मेरे पास गोश्त था उसके हिसाब से ये आटा जो है ना वो काफ़ी था। और अब मैं यहाँ मैं शान पैकेट की nihari बना रही थी आज। मेरे पास जो मेरा nihari masala था ना वो ख़त्म हो चुका था और उससे इतने मज़े की nihari बनती है। पापा को उसी nihari, उसी मसाले की nihari जो है ना पसंद है, तो वो मुझसे बोल भी रहे थे। मैं कहा नहीं वो मसाला है नहीं और अब टाइम नहीं है मेरे पास इतना कि मैं वो बनाऊँ, तो मैं फिर किसी और दिन बना दूँगी। आज मैं शान पैकेट के मसाले की ही nihari बना ले बना लेती हूँ। तो देखिए पैकेट का मसाला मैंने पानी में घोल लिया था, उससे बड़ी आसानी हो जाती है और पानी में घोल के ही मैं जो है ना ऐड करती हूँ मसाला nihari में।
तो बस अब मैं इसमें ऐड करूँगी, अच्छी तरह से इसकी भुनाई करेंगे और ऑयल जो है ना इसका भूनने के बाद मैं सारा निकाल लूँगी ताकि वो हम यूज़ कर सकें। जब हम nihari को सर्व करेंगे तो उसके ऊपर यूज़ करेंगे, तो हमें एक्स्ट्रा जो है ना डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस मसाले में सब कुछ होता है nihari के, कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने अदरक लहसुन भी नहीं डाला है, कुछ भी नहीं डाला है और मैं इसी तरह से सिर्फ मसाला ही डाल के और उससे अच्छी तरह भून के और ऑयल निकाल लूँगी। और जब तक मसाला भूनेगा, जब तक कि मैं जो हूँ ना अपने जो हमारा आटा भूना था ना उसमें अच्छा सा अच्छा खासा पानी डाल के और उसको फेंट लेंगे और इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। और ये भी हम बाद में इसमें ऐड कर देंगे। जब सारा ऑयल हम निकाल लेंगे, ऐड करेंगे, पानी ऐड करेंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये तकरीबन डेढ़ से दो घंटे लगे थे गोश्त, इसमें थोड़ा बोंग का गोश्त भी था ना, तो बोंग का गोश्त गलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो बस ये देखिए तेल अच्छी तरह ऊपर आ गया, मैं इसको अब निकाल लूँगी। तो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं और फिर बताते हैं और आपसे कुछ और बातें भी करते हैं। तो अब आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपका इस बारे में क्या ख़याल है कि हम लोग खुश रख सकते हैं सबको या सब हमसे खुश रह सकते हैं, तो इसके लिए हम क्या करें, क्या कोशिश करें या नहीं करें। मुझे ऐसा लगता है कि हमें बस उतनी ही कोशिश करनी चाहिए जितना कि बस हम जित लोगों में जो है उठ बैठ सकें, आराम से रिश्तों को निभा सकें, और इससे ज़्यादा हम किसी को खुश कर नहीं सकते, तो इससे ज़्यादा हमें कोशिश भी नहीं करनी चाहिए और अपने आप को ज़ाया नहीं करना चाहिए किसी के पीछे भी। तो बस मुझे ये इस तरह से लगता है और यही मुझे सही लगता है। आप सबसे सही तरीक़े से बात करें और सबसे जो है सही तरीक़े तरीक़े से रहें, लेकिन हम जो ये कोशिश करते हैं ना कि वो भी हमसे खुश हो जाए, वो भी हमसे खुश हो जाए, तो ये हम नहीं कर सकते। इसलिए कि हम भी हर किसी से खुश नहीं है ना, हम भी तो हर किसी के साथ खुश नहीं रह सकते और बस उतना ही रह सकते हैं जितना जो है ना हम एक दूसरे से बात कर सकते हैं अच्छी तरह से, एक दूसरे के रिश्ते निभा सकते हैं बस। तो बस ये से मेरा थोड़ा छोटा सा टॉपिक था, आपकी इसके ऊपर क्या राय है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और मैंने बहुत सारा इसमें पानी डाला और देखें बस ये गोश्त हमारा गल गया, ढक के रख दिया था डेढ़ दो घंटे और गोश्त गल गया। अब थोड़ा सा तेल मैं इसके ऊपर डालूँगी, nihari हमारी तैयार है। और देखें आटे की वजह से जो है ना nihari का, nihari में जो गाढ़ापन है वो भी खुद ही से आ गया और हमें मज़ीद जो है ना आटा डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। और बस ये nihari पक गई थी मेरी और अब मैं इसको सर्व करूँगी। nihari बहुत मज़े की बनी थी, शान के मसाले के मसाले जो हैं इससे nihari बहुत मज़े की बनती है। मैंने बहुत अरसे बाद बनाई थी। तो बस अब मैंने इसको सर्व किया, इसके ऊपर ऑयल डाल दिया था और ज़्यादा। I hope आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।